Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं scrub के बारे में बताने वाली हूँ। face scrub क्या है और क्यों किया जाता है और हमें कब कब करना चाहिए। तो सबसे पहले मैंने कॉटन को भिगो लिया है और उसको अच्छे से आंखों पे कवर कर लिया है ताकि scrub हमारी आंखों में ना जाए। Then उसके बाद में मैंने ये everyuth का face scrub लिया है जो कि ये फिफ्टीन रुपीज़ का है। आपको किसी भी मेडिकल शॉप में बहुत ईजिली मिल जाएगी। Then उसके बाद में मैं इसे कट करके पूरा हाथों में ले लूँगी। आप आप इसे दो बार आराम से यूज़ कर सकते हो क्योंकि इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। Then उसके बाद में मैंने पूरा face scrub पूरे फेस पे लगा लिया है। पूरे ऐसे हमें राउंड राउंड करके massage देनी है। और face scrub क्यों करते हैं? face scrub जब हमारे स्किन में बहुत ज़्यादा डेड स्किन सेल्स हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा blackheads white heads हो जाते हैं या स्किन बहुत ज़्यादा डल दिखने लगती है, धूप में टैनिंग हो जाती है और जैसे कि बहुत बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन की वजह से हमारी स्किन के अंदर जो गंदगी जो सब जमा हुई रहती है उसे क्लीन करने के लिए किया जाता है। तो वैसे हम डेली नहाते हैं और फेस वॉश यूज़ करते हैं, फेस पे साबुन यूज़ करते हैं, तो उससे हमारे जो स्किन पे जो ऊपरी जो धूल मिट्टी बैठी रहती है बस वो वही साफ़ कर पाता है। बट डीप क्लीनिंग की बारी आती है तो हमें हमेशा फेशियल कराना पड़ता है या तो स्क्रबिंग करना पड़ता है या डिटेनिंग करना पड़ता है। तो डीप क्लीनिंग के लिए सबसे बेस्ट और सबसे सस्ता ऑप्शन है scrub, जो कि आप ये scrub यूज़ कर सकते हैं। हिमालय का भी scrub आता है और ये everyuth का भी scrub है जो छोटा पाउच में मिलता है। तो आप दोनों में से कोई भी यूज़ करते हो मैं कर सकते हो। मैंने ये everyuth का scrub यूज़ किया है। तो scrub हम लोग यूज़ तब करते हैं, कब कब करना चाहिए। तो हमें scrub हफ्ते में दो से तीन बार करना चाहिए, डेली यूज़ नहीं करना है हमें scrub, क्योंकि scrub से हमारी स्किन छिल सकती है डेली यूज़ करने से। और scrub जो है आप लोगों को हमेशा रात में ही करना चाहिए, दिन में नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप लोग जब दिन में scrub करोगे और उसके बाद में आपको कहीं किसी कारणवश बाहर जाना पड़ेगा तो आपके स्किन जो scrub जो किया हुआ रहता है उससे हमारी स्किन के जो पोर्स होते हैं वो ओपन हो जाते हैं। तो अगर आप ओपन पोर्स लेके जाओगे बाहर तो हो सकता है बहुत जल्दी आपके स्किन में गंदगी जो है पॉल्यूशन की वो बहुत जल्दी अंदर बैठ सकती है, तो कुछ फ़ायदा नहीं होगा उसका scrub करने का। तो इसीलिए हमेशा आप लोग रात को कीजिए scrub. और scrub करने के बाद में अच्छे से बॉडी लोशन या कोई मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए अच्छे से फेस पे, ताकि आपका स्किन जो है वो हाइड्रेट रहे, क्योंकि scrub करने की वजह से हमारे स्किन में थोड़े से ड्राइनेस आती है, थोड़ी बहुत आती है, वो इसलिए आती है क्योंकि scrub के अंदर छोटे छोटे दाने रहते हैं, उन्हीं दानों की वजह से हमारे फेस की जो गंदगी रहती है वो निकलती है। और face scrub के अंदर वो कुछ थोड़ी बहुत उसमें क्रीम भी मिक्स की रहती है, और आप लोगों को हमेशा ये scrub जब करते हो तो कभी भी सूखे हाथों से नहीं करना है, हाथों को हमेशा गीला कर कर के करना है, क्योंकि सूखे हाथों से करोगे तो scrub सूख जाएगा और ना उसे पेनिट्रेट नहीं करना हमारे स्किन में, उसे हमेशा हमारे स्किन के बाहर ही रखना है, क्योंकि पेनिट्रेट करोगे स्किन के अंदर तो जो हमने scrub करके massage करके जो भी गंदगी बाहर निकाली है वो वापस से पेनिट्रेट होके स्किन के अंदर जाएगी। तो आपको ये गलती नहीं करनी है, हमेशा आपको अपने हाथों को गीला कर करके scrub करना है। और याद रहे कि आप लोगों को बहुत ज़्यादा हाथ गीला भी नहीं करना है, क्योंकि scrub के अंदर कुछ क्रीम भी होती है जो कि हमारे massage करने के लिए बहुत काम आती है, क्योंकि बहुत फिसलन टाइप में रहता है, थोड़ा सॉफ्ट थोड़ा फील देता है, ताकि अच्छे से massage हो सके और ज़्यादा रैशेस ना पड़े स्किन में। तो इसीलिए क्रीम भी दिया जाता है इसके अंदर थोड़ी सी। तो इसीलिए आप लोग ज़्यादा पानी भी यूज़ ना करें, जिससे कि क्रीम ख़त्म हो जाएगी पानी में हाथ बार बार डुबोने से। और ज़्यादा पानी मतलब बिना बोलते ना हाथ सूखा करके भी आप लोग scrub ना करें, क्योंकि उससे आपके स्किन में रैशेस हो सकते हैं, वो स्किन जो scrub है उसके अंदर छोटे छोटे दानों की वजह से। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान देना चाहिए आप लोगों को। और देखिए जो मैंने स्टेप किया है पूरा उसे ध्यान से देखिए, क्योंकि ये सारे स्टेप scrub के ही स्टेप है और आप लोगों को बिल्कुल ऐसे ही करना है। और आपको massage वाले स्टेप्स बिल्कुल भी नहीं देना है, आपको सिर्फ पूरे फेस पे राउंड राउंड करके ही massage देनी है। Then उसके बाद में मैंने ये लिया है स्टीम, स्टीम दे दिया है। स्टीम इसलिए दिया है ताकि जो भी हमारे पोर्स ओपन हुए हैं उसके अंदर की जो आधा सेवेंटी एट्टी परसेंट तो जो भी डस्ट वगैरह थे वो बाहर तो निकल चुकी है, बट एकदम जो अंदर बैठे हुए रहते हैं वो स्टीम की वजह से और पूरा अपने आप बाहर आ जाते हैं, वो फूक जाता है पूरा इसकी डस्ट जो रहता है तो वो बाहर हो जाता है अपने आप। तो अगर आप लोग के पास स्टीम नहीं है तो आप लोग ये स्टेप जो जो ये जो स्टेप है स्टीम वाला आप लोग स्किप कर सकते हो, या तो आपके पास अगर आपको लेना है स्टीम तो आप लोग थोड़ा सा गुनगुना पानी कीजिए, उसमें एक अच्छी सी रुमाल भिगो कर और उसको थोड़ा सा निचोड़ कर then उसके बाद अपने फेस पर रख लीजिए थोड़े देर के लिए। Then उसके बाद में जब आपकी स्किन थोड़ी सी गर्म हो जाएगी तो उसको हटा देना है। तो अगर आपके स्टीम लेना चाहते हो तो आप ऐसा कर सकते हो, या तो स्किप भी कर सकते हो, स्टीम नहीं भी ले सकते हो। बट मैंने स्टीम दिया है क्योंकि मैं मेरे पास स्टीम अवेलेबल थी इसलिए। तो अभी देखिए स्टीम देते देते भी मैंने उसको ये किया ताकि जो भी क्रीम है वो अब्जॉर्ब अंदर ना हो, उसे ऊपर ही रहने दूँ मैं। Then उसको ऐसे उंगली की उंगली की सहायता से ऐसे ऐसे करना है, हमें राउंड राउंड करना है। ये सारे स्टेप जो हैं ये सब आपको करना है। और ये जो मैंने स्टेप्स दिखाए हैं वो रिंकल्स में बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं करते हैं, क्योंकि उससे रिंकल्स नहीं पड़ते हैं। देखिए ये वाले स्टेप, ये स्टेप से आपको रिंकल्स की जो भी प्रॉब्लम रहती है वो बहुत अच्छे से दूर हो जाती है।
तो हमें ऐसे ही massage करनी है scrub में। ये मेरी सिस्टर हैं, ये अभी हाल ही में इनकी एटीन इयर्स पूरी पूरे हुए हैं। तो ये मुझे ज़िद कर रही थी कि मुझे फेशियल करना है, ब्लीच करना है। तो मैंने इनकी उम्र कम होने की वजह से मैंने इनको फेशियल ब्लीच नहीं किया है, तो इसीलिए मैंने इनका scrub किया है। तो अगर आप लोग कॉलेज गोइंग गर्ल हो तो आप लोग ये ये यूज़ कर सकते हो, इससे कोई भी आपकी स्किन पे साइड इफ़ेक्ट नहीं पड़ने वाले हैं और ये स्किन के लिए हमारे बहुत अच्छा है। तो मैंने देखिए नाक के पार्ट में जो भी थोड़ा सा scrub लगा था उसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। Then उसके बाद में ये पिंपल्स निकालने वाली स्टिक जो रहती है उससे मैंने blackheads निकालने वाली स्टिक थी, सॉरी, उससे मैंने blackheads और वाइट हेड्स जो भी थे वो मैंने रिमूव कर लिया है और जो नहीं निकल रहे थे उसे छोड़ दिया है, क्योंकि हमें ज़्यादा ज़ोर से ज़बरदस्ती करके नहीं निकालना है, क्योंकि हम ज़्यादा ज़बरदस्ती करके निकालेंगे धंसा के तो वो हमारे स्किन को लग सकती है और बाद में ब्लैक पड़ जाएगी नोज़ हमारी। और ये थोड़ा सा पेनफुल भी होता है, तो इसलिए थोड़ा आराम से भी करें। Then उसके बाद में मैंने स्टीम दे के हटा दिया है और स्टीम हमें एक से डेढ़ मिनट तक ही लेना है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो हमारी स्किन ख़राब हो सकती है। तो देखिए अभी मैंने वापस से थोड़ा सा scrub कर लिया है। Then उसके बाद में हमें वाइप अप करना है इसे। अब हमारा स्टेप पूरा हो चुका है स्क्रबिंग का। Then उसके बाद में मैंने वाइप अप कर लिया है। देखिए इतना ज़्यादा डस्ट निकला है। मैंने scrub करने के पहले भी मैंने ये अच्छे से फेस वॉश कर लिया था, क्लीन कर लिया था, लेकिन scrub करने के बाद भी देखिए कितना ज़्यादा डस्ट निकला है। तो आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा डस्ट है। तो गाइस ये हमारे लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है scrub. तो अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक कर दो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो और कमेंट बॉक्स में प्यारा सा कमेंट भी कर दो और पूछ सकते हो या बोल सकते हो कि आप लोगों को किस टॉपिक पे वीडियोस चाहिए। और ये scrub आप लोग सब कर सकते हो, जेंट्स लेडीज़ सभी कर सकते हो, किसी भी उम्र के लोग कर सकते हो, पंद्रह साल के ऊपर वाले लोग कर सकते हो। तो गाइस thank you.